हेलो स्टुदेंट्स वी यार लाइव नौ वेलकम टो एसाइएस ओनलाइन क्लासेस आयम अंकित बहत एंड एंड विद चैप्टर नंबर सेवन्थ वैदर क्लाइमेट एडप्शन ऑफ एनिमल्स टू क्लाइमेट ओके इस्टुदेंट्स वैदर कंडिशन्स हम लोग स्ट्री होता है क्लाइमेट में इसे वैदर की काउंटिंग बोली जाएगी ठीक है कि थोड़े दर पहले रही थी थोड़े दर बाद धूप निकल आई सो यह वैदर कंडिशन है क्लाइमेट कंडिशन्स क्या होती है अब आप इसे समझें सो स्टार्ट करते हैं टॉपिक दी एवरे पैटर्न टेकन ओवर लॉंग टाइम मतलब यह जो वैदर पैटर्न है इसे एक लंबे टाइम तक हम रिकॉर्ड करें से 25 यह कि इसको ऐसे बोल सकते 25 यह तक इसको क्या करें इसका एवरेज वैदर पैटर्न हम लोग कम्प्लीट रखें लॉंग पीडियड तक इसे क्लाइम क्लाइमेट ऑफ प्लेस यह उस प्लेस का क्लाइमेट बोला जाएगा ठीक है कि दा क्लाइमेट ऑफ रीजन डिपेंड्स ऑन दी फॉलॉइंग फैक्टर्स अब सपोस्थ जो पोलर एरिया थे ठंडे प्रदेश हैं तो उनको ऐसे थोड़ी नहीं बोला गया साल भर का यह एक रहती त Lilia प्लuds के देवाई डेकर यहां ज़्यादा तंप्रेचर हाई होता ही तक ओव्यस्थट है तो यहां ऑसको ब्लाइच कि बांद चलेगी तो हमें मेरे दिभांच में क्या आजाएगा कि यह थणडे जगह की बाथ चल लीका है और warm एडियास की अगर डिसर्ट की बाथ चले तो तुरांद मारा मैंड मेकप हो गया कि हाट एरियास की बास चल लीकाहिए तो डेजर्ट हो यह पॉलर इनके कई सालों के रिकॉर्ड जब मेंटेन किये गए हैं तब पता चला होगा कि जो डेजर्ट एरियाज वहां कभी स्नों नहीं फॉल हो सकता है और जो पॉलर एरियाज है वहां सन के हीड वाइस को मेल्ट नहीं कर सकती है तो यह बाते क्लियर होगे तो यह क्लाइमेट कंडि ट्रशन होती किसी रीजन की उनके कुछ फैक्टर भी डिपेंड करते हैं ठीक है डिस्टन्स फ्रॉम दी एक्वेटर की एक्वेटर से वह किस डिस्टन्स पर है ठीक है यह यहजिए यह बोले जाते हैं, places, distance from the equator, अब जैसे जैसे क्या होता जाएगा, equator से हम लोग दूर जाते जाएंगे, बतलब जैसे ये अर्थ है, ठीक है, ये अर्थ का equator है, अब जैसे जैसे हम लोग ये, ठीक है, ये north reason हो गया, नौर्थ पोल वो गयाए यह साफ पोल हो गया तो जैसे जैसे ही वीटर से हम लोग दूर जाते जाएंगे या इधर नीचे डाउन 붙 जाते जाएंगे तो वैसे वैसे जो होगा सन्रेस क्या हो कि कम पहुंचेंगी और जो कम पहुंचेंगी तो यहां ठंडग ज्यादा होगी, cold reasons होगी, places distance from the equator are much cooler like the north and south cold, ठीक है, इसलिए north pole और south pole पर क्या होता है, बहुत ठंडा होता है, as the sun rays fall on a dispersed area, क्योंकि ये dispersed area में बहुत कम race E क्या होती, sun की पहुँच पाती है, तो ये first factor तो होगया, distance from the equator, कि जब अगर equator के पास हैं, तो ऐसे areas में sun की direct race पहुचेगी, और वो hottest areas होंगे, ठीक है, और जैसे equator से distance पे जाते जाएंगे, वैसे वैसे हम लोग cooler areas में होंगे, ठीक है, इसलिए North Pole और South Pole पे सबसे ज़्यादा, कि पोल्स में क्या होता है, सबसे ज़्यादा, ठंडा गोती, cooler places होते हैं, ठीक है, क्योंकि equator से ही सबसे ज़्यादा दूर होते हैं, और sun rays जो होती है, ये dispersed area में बहुत कम पहुच पाती है, ठीक है, temperature and rainfall, ठीक है, दूसरा factor है कि temperature and rainfall का क्या यहाँ पे situations है, तो that temperature in Rajasthan is high during most part of the year, ठीक है, अब जैसे राजस्तान की बात करें, तो राजस्तान में जो पूरे year का जो most part है, ठीक है, ज्यादा पार्ट है year का, वो कैसा रहेगा, high temperature पे रहेगा, ठीक है, but during winter, the temperature is very low, और जब winter season आएगा, तो temperature क्या हो जाएगा, लो हो जाएगा, also Rajasthan receives very little rainfall, hence the climate in Rajasthan is typical desert type, ठीक है, और Rajasthan जो होता है, वो little rainfall को receive करता है, इसी लिए राजस्तान का जो climate है, वो typical desert type होता है, that is hot and dry, ओके, the northern, sorry, north eastern region of India receives rain, जो north eastern region होता है इंडिया का, वो rain को क्या करता है, receives करता है, for a major part of the year, ठीक है, जो northern part होगा, जो उपरी part होगा, जो earth का अपर part होगा, वो सबसे ज़्यादा क्या करता है, rain को सबसे ज़्यादा receive करता है major part को, the climate in the north east is therefore wet, इसी लिए north east part क्या होता है, wet मतलब गीला होता है, ठीक है, so I think ये दोनों topic आपको अच्छे समझ में आ गए होंगे, अगर कुछ भी problem हो तो बेटा फिर से पूछ लेना, message कर देना, next class में फिर discuss कर लेंगे, लेकिन बेटा एक बास सुन लीजिए, हमें personal message करें में आप अपना नाम डाल दे, class डाल दे और जो आपको topic नहीं समझ में आया, उसकी picture डाल दे, ठीक है, so हम तुरंत नहीं आपको कर पाएंगे, लेकिन जो अगली class का वीडियो बनाते न, उस class में आपको चाहें भले नया topic ना start कर पाएं, जो आपको previous जो problems हैं, उसको जरूर डिसकस कर लिया करेंगे, okay, so bye, take care,